देवियों और सज्जनों, चलिए शुरू करते हैं एक नई श्रृंखला जिस सब्जेक्ट का नाम है Pharmacy Practice, जो कि बी फार्मा के फाइनल ईयर में है, सेवन सेमेस्टर में, और ये डिप्लोमा के फाइनल ईयर सेकेंड ईयर में है। इसका नाम है H C P, hospital and clinical pharmacy. दोनों लगभग सेम सब्जेक्ट है, दोनों में लगभग सेम कंटेंट है। तो इसको शुरू करते हैं। आज हम लोग यूनिट नंबर वन का चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम है organisational and function of hospitals. देखिए दोस्तों, क्योंकि अब बहुत धीरे-धीरे क्रेज़ बदल रहा है फार्मेसी का। आज से दस साल पहले, पाँच साल पहले जब लोग बच्चे फार्मेसी करते थे, बी फॉर्म या एम फॉर्म, वो सिर्फ मेडिकल स्टोर या मार्केटिंग या इंडस्ट्री में ही काम करते थे। लेकिन अब धीरे-धीरे ज़माना बदल रहा है, अब वो लोग Hospital की तरफ मूव कर रहे हैं। वो अपना खुद का Hospital खोलने की प्लानिंग में है या फिर अपनी, अ, पढ़ाई को Hospital, क्योंकि पता है आपको पहले सिर्फ एम फार्मा होता था या एम बी ए होता था, अब एम एफ फॉर्म डी भी आ गया है, ताकि जो बच्चे अस्पताल में काम करना चाहते हैं या अपना अस्पताल खुद खोलना चाहते हैं, इ-, इसलिए पढ़ाई में कुछ चेंजेस लाते हुए Pharmacy Practice शुरू किया गया। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग चैप्टर नंबर वन। सब जानते क्या होता है Hospital, इसी के बारे में समझना है। तो शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है कि Hospital शब्द कहाँ से आया। देखिए Hospital शब्द कहाँ से आया दोस्तों, ये रियल में देखा जाए तो ये एक फ्रेंच वर्ड है, फ्रांस का शब्द है हॉर्पीज। तो हॉस्पीस का मतलब क्या होता है? हॉस्पीस का मतलब होता है किसी भी म-, मेहमान की सेवा करना, जिसको कहते हैं मेहमान की खातिरदारी करना, टू होस्ट और गेस्ट। हॉस्पिस मतलब होता है मेहमान, और हॉस मेहमान की खातिरदारी को क्या बोलते हैं? हॉस्पिटैलिस बोलते हैं। देखिए आप लोग कहते हैं किसी, जब आप जाते हैं गेस्ट हाउस में रुकते हैं, किसी होटल में रुकते हैं, तो कहते हैं वहाँ की हॉस्पिटैलिटी बहुत अच्छी है, नहीं हॉस्पिटैलिटी उसकी बहुत ही अच्छी है, यानी वहाँ पे खातिरदारी बहुत अच्छे से की जाती है। तो इसी शब्द को हिसाब से ये शब्द बनाया हॉस्पिटैलिटी, क्योंकि जहाँ पे मरीज और दुखी और लाचार लोगों की सेवा करके, खातिरदारी करके उनको ठीक किया जाता है, इसलिए ये हॉस्पिटैलिटी है। तो जैसे इंग्लिश में लिखा बिल्कुल सेम आप लिख सकते हैं कि the word hospital derive from the Latin word hospitalis, which is a term derived from the Greek word hospice, that means a host or a guest. A hospital is a healthcare institution providing treatment to the patient with specified staff and equipment. ठीक है, अब हम थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं कि इसका सरकारी डेफिनेशन क्या है, डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से इसका डेफिनेशन क्या है। Hospital is an integral part of a social and medical organisation, the function of which is to provide for the population complete health care, both curative and preventive, and whose outpatient service reach out the family and its home environment. The hospital is also a center for the training of health workers for biosocial researchers. ये डेफिनेशन आपको एज इट इज याद करके लिखें, क्योंकि ये डब्ल्यू एच ओ का डेफिनेशन है। उसको अगर हिंदी में समझा जाए तो क्या है, Hospital एक ऐसा केंद्र है जो कि सामाजिक या किसी भी चिकित्सक रूप, अ, संस-, संस्था है, जहाँ पे किसी बीमार व्यक्ति को का इलाज और उपचार किया जाता है एवं उसको ठीक किया जाता है, ये हम उसको बोल सकते हैं Hospital. ठीक है, अब हम बात करेंगे what is the function of hospital. Hospital के फंक्शंस भी मा-, इस आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं लॉन्ग क्वेश्चन में। तो आपको मैं डेफिनेशन यहाँ पे मैं हेडिंग बाय हेडिंग बताऊंगा और फिर उसको मैं एक्सप्लेन करूंगा इंग्लिश में, आप उसी चीज़ को अपनी कॉपी में एज इट इज नोट्स सुनते हुए लिख लीजिएगा।
तो पहला फंक्शन है दोस्तों patient care. What is the meaning of patient care? तो इसमें आप इसका मतलब यह है कि जो भी पेशेंट या दुखी या बीमार व्यक्ति आपके Hospital में आता है, उसकी सेवा करना, उसके इलाज करना और उसकी देखभाल करके उसको ठीक करना। तो इसमें हम पहला डालेंगे हेडिंग पेशेंट केयर, इसमें लिखेगा the patient care is the primary service of the hospital. It is basically to cure and prevent the disease of the patient which comes in the hospital and, uh, to maintain the health condition, to enhance the health condition of patient, ठीक है। दूसरा फंक्शन है diagnosis and treatment of disease. देखिए अगर कोई मरीज आपके अस्पताल में आया, उसने कहा भैया बहुत तेज पेट पिरात बा हमार, यानी वो कह रहा है कि मेरा पेट दर्द कर रहा है, तो सबसे पहले आपको डायग्नोज करना है कि उसका पेट दर्द क्यों कर रहा है। भाई कई रीज़न हो सकते हैं, हो सकता है उसके पेट में गैस की प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसके पेट में पथरी की प्रॉब्लम हो, स्टोन की प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसके पेट में अपेंडिसाइटिस की प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसके पेट में अल्सर की प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसके पेट में किसी प्रकार की कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो। यानी किस कारण से उसका पेट दर्द हो रहा है उसको पता लगाना by using different different test, this is called diagnosis. तो Hospital का एक सबसे पहला काम है डायग्नोसिस करना, और एक बार जब डायग्नोसिस मालूम चल जाए कि कौन सी बीमारी है, फिर उसका पर्टिकुलर इलाज शुरू करना, this is called treatment of disease. तो इसमें हेडिंग है diagnosis and treatment of disease. में क्या लिखेगा कि, uh, when the patient comes, uh, then by observation and studying their symptoms, behavior and cause of the cause of the problem to identify the disease, this is called diagnosis. And after identifying the disease, to give him suitable treatment for their prevention and control. ठीक है, ये बस दो दो लाइन लिखना आपको, बस इतना एग्जाम में पूछेगा 4 नंबर 6 नंबर में। तीसरी हेडिंग है आउट पेशेंट सर्विस। ठीक है, इसको समझना what is the out patient service. देखिए बहुत से पेशेंट ऐसे भी आपके Hospital में आएंगे दोस्तों जो एडमिट नहीं होंगे, कि पता चला सारे पेशेंट एडमिट होने वाले, बहुत से पेशेंट आएंगे, डॉक्टर को दिखाएंगे, अपनी दिक्कत बताएंगे, डॉक्टर उनको मेडिसिन सब प्रिस्क्राइब करेगा, कैसे खाना क्या खाना, और वो चले जाएंगे। This is called out patient service. ठीक है, तो इसी को बोलते हैं आउट पेशेंट सर्विस। इसमें क्या लिखेंगे, uh, some of the, uh, less critical और non serious patient comes, uh, for the advert, for the advice with the pharmacy and doctors. ठीक है, and the doctors, uh, provide the medicine and some precautionary habits, this is called out patient service. अगला है मेडिकल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। देखिए बहुत से हॉस्पिटल्स में क्या होते हैं, मेडिकल कॉलेज की तरह होता है, वहाँ पे कॉलेजेस होते हैं, वहाँ बच्चों को पढ़ाए जाते हैं और वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है। तो एज ये भी एक Hospital का फंक्शन है। तो इसमें क्या लिख सकते हैं अगली हेडिंग में, uh, this is the, uh, this is the role of big hospitals like medical colleges, AIIMS, PGI in state and central government, uh, where the students, uh, comes and educate and complete their training and education. ठीक है, अगला है मेडिकल एंड नर्सिंग रिसर्च। देखिए बहुत जगह पर जैसे, जैसे कि मेडिकल कॉलेज डॉक्टर्स के लिए था, वैसे ही नर्सिंग रिसर्च में नर्सेस को तैयार किया जाता है, उनको सिखाया जाता है, उनको ट्रेनिंग दी जाती है। तो नर्सिंग केयर की बात यहाँ पे होगी।
तो मेडिकल एंड नर्सिंग रिसर्च की बात करेंगे तो like a medical college for the doctors there are the different different nursing research centers where the G N M N M courses are conducted and they prepare and educate and provide training to the nurses. ठीक है, अगला है prevention of disease and promotion of health. ये भी बहुत अच्छा फंक्शन है, सबसे आखिरी और सबसे बेहतरीन फंक्शन है Hospital का कि उनको लोगों को जागरूक करना है कि जैसे डेंगू में आपको लगातार कपड़े फुल पहन के पहनने हैं, कोविड में आपको दो गज की दूरी मास्क है ज़रूरी रखना है, एड्स एच आई वी में आपको असुरक्षित यौन संबंध नहीं बनाना है, मलेरिया में क्या करना है, तो किस बीमारी में कैसे बचाव कर सकते हैं, क्या करना है, इस सब की स्टडी को ही prevention of disease and promotion of health कहते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा फंक्शन है। तो इस हेडिंग में आप क्या लिखेंगे, the hospital make awareness programs and plan planning to promote the health services to the patient in the social sectors. ठीक है, they provide different different guidelines for the different different diseases and provide the prevention of disease and promotion of health. ठीक है दोस्तों, ये फंक्शंस हो गए, मैंने सारे आपको एक्सप्लेन कर दिया, अपनी कॉपी में इसको एज इट इज लिख लीजिएगा। अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ Hospital की। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे लॉन्ग पूछेगा तो साढ़े दस से बारह प्रकार का क्लासिफिकेशन आपको लिखने होंगे और शॉर्ट में अलग-अलग प्रकार से पूछेगा तो आप लिखिएगा। बताऊंगा कौन सा एग्जाम में अक्सर आता है। तो देखिए अब क्या है, किसके बेसिस पे क्लासीफाई कर सकते हैं हम इसको, Hospital के लेंथ और साइज के बेसिस पे क्लासीफाई कर सकते हैं। दूसरा क्लिनिकल बेसिस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, ऑनर और कंट्रोल बेसिस पे कि मालिक कौन है, सरकारी है कि प्राइवेट है, ऑब्जेक्टिव किसके लिए बनाया गया अस्पताल उसके बेसिस पे, साइज के बेसिस पे, मैनेजमेंट के बेसिस पे और सिस्टम ऑफ मेडिसिन के बेसिस पे हम Hospital को क्लासीफाई कर सकते हैं। चलिए बारी बारी से देख लेते हैं, बस आपको एज it is लिख लेना है। देखिए लेंथ ऑफ स्टे के बेसिस पे, यानी मरीज आपका कितने दिन तक, भाई कुछ जगह अस्पताल में मरीज आया, एडमिट हुआ, थोड़ा सा ठीक हुआ, चला गया। कुछ जगह मरीज के लंबा इलाज चलता है, वो दो महीने तीन महीने एडमिट रहता है। तो लेंथ ऑफ स्टे के हिसाब से Hospital दो प्रकार के होते हैं, short term hospital and long term hospital. तो डालिए पहली heading on the basis of length, इसमें लिखेंगे on the basis of length hospitals are two types, short term hospital and long term hospital. Short term hospital लिखेगा patient stay for long short time, और इसमें लिखेगा लॉन्ग टर्म Hospital patient stay for long term. ठीक है, अब on the basis of clinic speciality, ठीक है, अब general, general hospital and special hospital. तो क्या जनरल Hospital मतलब मान लीजिए कोई अस्पताल आपने देखा होगा जहाँ पे किडनी की, ब्रेन की, हार्ट की, लीवर की, हर तरह के डॉक्टर बैठते हैं, हर तरह का इलाज होता है। और कुछ कुछ अस्पताल आप देखते हो जैसे कैंसर Hospital, वो सिर्फ वहाँ पे कैंसर का इलाज होता है। कार्डियक Hospital, वहाँ पे सिर्फ हार्ट के पेशेंट जाते हैं। किडनी रीनल Hospital, वहाँ पे सिर्फ किडनी के पेशेंट जाते हैं। तो स्पेशल मतलब कि किसी पर्टिकुलर बीमारी के लिए जो अस्पताल होते हैं उसको स्पेशलिटी Hospital बोलते हैं। और जनरल में जहाँ पे हर तरह की मेडिसिन Hospital का इलाज किया जाता है। ठीक है, ये एग्जाम में नहीं पूछा जाता, बस इसको आप नाम लिख लीजिएगा कॉपी में। अगला है on the basis of ownership, ये भी एग्जाम में नहीं आता, बस नाम याद कर लीजिएगा एज ए, ठीक है, जिसको एक्सप्लेन करना बताऊँ किसको उसको कॉपी में लिखना है आपको। तो ऑनर का मतलब मालिक कौन है, उस अस्पताल का मालिक कौन है। तो एक होता है पब्लिक Hospital जो कि सरकारी होता है, जिसको सरकार मालिक होते हैं, जैसे आपके यहाँ पे डी-, जि-, जिला अस्पताल होता है, ब्लॉक अस्पताल होता है, जिला स्तर पे होता है, राज्य स्तर पे होता है, गांव स्तर पे होता है, वो पब्लिक Hospital. एक होता है वॉलंटरी Hospital. वॉलंट-, वॉलंटरी Hospital मतलब दोस्तों क्या होता है, ये एक तरह के प्राइवेट अस्पताल होते हैं जिसमें जो मालिक होते हैं वो वहाँ के लोकल लोग होते हैं जो कि अपना अस्पताल खोलते हैं। एक होता है वॉलंटरी नर्सिंग होम, एक जो अस्पताल का छोटा रूप होता है उसको नर्सिंग होम कहते हैं, प्राइवेट नर्सिंग होम होते हैं। और अगला होता है कोऑपरेटिव Hospital, ये बड़े Hospital होते हैं जो प्राइवेट संस्था होती है, बहुत बड़े लोग होते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा अपोलो का Hospital, तो अपोलो एक बहुत बड़ी संस्था है, उसके Hospital कई जगह पे खुले होते हैं। अपोलो के Hospital हो गए, फिनिक्स Hospital हो गए, मैक्स के Hospital हो गए, ये सब हमारे कोऑपरेटिव हॉस्पिटल्स होते हैं। अगला है on the basis of objective, किस पर्पस से अस्पताल को खोल चलाया जा रहा है उसके बेसिस पे है होता है, ये भी एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। देखिए टीचिंग कम रिसर्च Hospital, देखिए आप देखते होंगे कि आपके कॉलेज में आपके आसपास मेडिकल कॉलेज है, एम्स है, जैसे इन सब जगह पे क्या है बच्चे पढ़ते भी हैं, एमबीबीएस की डिग्री लेके निकलते भी हैं और वहाँ मरीज़ भी देखे जाते हैं। तो जहाँ पे पढ़ाई के साथ साथ एजुकेशन रिसर्च के साथ साथ फैसिलिटीज़ भी जाती है ट्रीटमेंट की, उसे हम बोलते हैं टीचिंग कम रिसर्च हॉस्पिटल्स। बस इसको नाम लिख के छोड़ दो, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं। जनरल Hospital मैंने बताया था कि एज इट इज़ कि जहाँ पे सभी प्रकार की बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। स्पेशलाइज Hospital जहाँ पे एक पर्टिकुलर डिजीज़ की बात किया मैंने थोड़ी देर पहले, उसकी होती है। और आइसोलेशन Hospital का मतलब होता है दोस्तों ऐसे Hospital जो कि पूरी तरह से आइसोलेट होते हैं, जहाँ पे पर्टिकुलर किसी एक पर्टिकुलर एरिया का किसी पर्टिकुलर एक ही काम के लिए वहाँ पे ट्रीटमेंट होता है, उसे बोलते हैं आइसोलेशन हॉस्पिटल्स। ठीक है, देखिए सी बेस्ड ऑन साइज, साइज के आधार पर देखिए अब, अब आपको मैं समझाऊं, जैसे मान लीजिए कि आपका घर इलाहाबाद में है, तो आपके इलाहाबाद में एक बड़ा सा अस्पताल है जैसे स्वरूप रानी हो गया, काल्विन हो गया, वो एक जिला अस्पताल है। अब आपका घर इलाहाबाद के किसी गांव में है मान लीजिए, तो वहाँ पे आपका जो ब्लॉक लगता है उस ब्लॉक में एक अस्पताल होता है। ठीक है, पहले आपका पूरे यूपी में, वैसे मैंने यूपी में कहा तो यूपी में अगर आप रहते हैं तो यूपी में जो पीजीआई लखनऊ है वो किससे स्टेट लेवल का अस्पताल है, पूरे यूपी के मरीज जो बड़े होते हैं वहाँ जाते हैं। फिर आप अपने ज़िले पे आते हैं तो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल का Hospital होता है जैसे कि जिला अस्पताल। फिर आप आते हैं अपने ब्लॉक लेवल पे, तो वहाँ पे ब्लॉक लेवल पे अस्पताल होते हैं। फिर आते हैं अपने गांव लेवल पे, तो वहाँ पे गांव लेवल अस्पताल होते हैं। और फिर सबसे बड़े आते हैं एकदम अपने कस्बा छोटे से एरिया के लेवल में, मतलब आपके टाउन एरिया के बाद जो होता है छोटा एरिया गांव एरिया तो पीएचसी। तो देखो बड़े अस्पताल जो पूरे ज़िले लेवल के होते हैं उसको टीचिंग Hospital कहते हैं। जैसे आपने पीजीआई की बात की, यूपी में पीजीआई है, चंडीगढ़ में पीजीआई है, दिल्ली में एम्स है, ये सब क्या है टीचिंग Hospital. फिर डिस्ट्रिक्ट Hospital, आपके जो जिला अस्पताल आपके ज़िले में होते हैं जहाँ पे बहुत बड़ा तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार बेड की व्यवस्था होती है, this is called district hospital. अब तालुका इस Hospital मतलब जो आपके ब्लॉक लेवल पे अस्पताल होते हैं। ठीक है, फिर सीएचसी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जो आपके कहाँ पे, आपके थाना एरिया पे होते हैं, आपके तहसील एरिया में होते हैं, बेसिकली हम इसको कह सकते हैं तहसील एरिया में, उसे सीएचसी बोलते हैं। और फिर जो आपके गांव लेवल पे होता है उसको पीएचसी बोलते हैं, प्राइमरी हेल्थ केयर। बस नाम लिखना है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना है। ठीक है, जो एक्सप्लेन करना हो बताऊंगा। मैनेजमेंट के बेसिस पे कौन उसका समय चला रहा है, उसको पूरे अस्पताल को चलाने वाली जो संस्था है उसका मैनेजमेंट कौन देखता है, उसके बेसिस पे भी चार प्रकार के। यूनियन गवर्नमेंट Hospital जो भारत सरकार देखती है, सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है, उसको बोलते हैं यूनियन गवर्नमेंट Hospital, जो केंद्रीय होता है, जैसे एम्स केंद्रीय अस्पताल है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट, जो अस्पताल का जिसका कंट्रोल स्टेट के पास होता है, जैसे पीजीआई वगैरह स्टेट के पास होता है, this is called state hospital.
फिर आता है ऑटोनोमस बॉडी, यानी ऐसा अस्पताल जिसको जो जिसका कंट्रोल किसी एक, जैसे रेलवे Hospital. अब रेलवे Hospital का क्या जो कंट्रोल है वो रेलवे मिनिस्टर के पास है, उसका कंट्रोल भारत सरकार के पास नहीं, रेलवे मिनिस्टर के पास है। जैसे हाई कोर्ट के जो हॉस्पिटल्स होते हैं उसका कंट्रोल हाई कोर्ट के पास है। तो जो जैसे आर्मी Hospital, उसका कंट्रोल भारतीय आर्मी के पास है। तो जो ऑटोनोमस बॉडी होती है उसको बोलते हैं ऑटोनोमस हॉस्पिटल्स, ठीक है। फिर प्राइवेट Hospital आते हैं, आप जानते हैं जो प्राइवेट लोग होते हैं वो अपने अस्पताल खोलते हैं, या फिर वॉलंटरी एजेंसी, मतलब छोटी छोटी कंपनी लोग मिलके जो नर्सिंग होम क्लिनिक चलाते हैं उसको वॉलंटरी एजेंसीज कहते हैं, ठीक है। अब सिस्टम के बेसिस पे, अब सिस्टम का मतलब आपको पता है किस प्रकार की किस पद्धति से कौन सी मेडिसिन दी जा रही है, किस पद्धति से इलाज किया जा रहा है, उसके बेसिस पे दोस्तों उसे हम लोग बोलते हैं बेस्ड ऑन सिस्टम। तो इस पे होता है एलोपैथिक Hospital, आप जानते हैं जहाँ पे अंग्रेजी दवाएं हम लोग देते हैं, है ना, टेबलेट, कैप्सूल, लिक्विड, सिरप, जो अंग्रेजी दवाएं हैं, अंग्रेजी दवाओं को हम लोग बोलते हैं एलोपैथिक हॉस्पिटल्स। आयुर्वेदिक आप जानते हैं जहाँ पे आयुर्वेदिक मेडिसिन दी जाती है, वहाँ पे जैसे अरिष्ठा, आसवा, चूड़ा, तेला, ये सब बाबा रामदेव वाला system, this is called Ayurvedic hospital. Homeopathic hospital आप जानते हैं, यहाँ पे होम्योपैथिक सिस्टम मेडिसिन के हिसाब से दवाई दी जाती है। यूनानी में जहाँ पे आप जानते हैं यूनानी सिस्टम के हिसाब से देते हैं, और अदर सिस्टम जैसे कुछ सिद्धा हो गया और कुछ झाड़ फूक हो गया, वो अलग सिस्टम है, उसे हम लोग अदर सिस्टम में भी आ सकते हैं, ठीक है। अब ये एग्जाम में एक आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछता है चार नंबर का, इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। डब्ल्यू एच ओ के उन्नीस सौ सत्तावन में एक कमेटी बनी थी, उस कमेटी ने डब्ल्यू एच ओ ने एक Hospital का Organization डेवलप किया था, उसके बेसिस पे एग्जाम में पूछता है। तो अगर आपसे पूछे classification of hospital as per W H O nineteen fifty seven committee, तो उसके आधार पे इन्होंने तीन प्रकार से अस्पताल को बांटा था। इनका मानना था कि जो दोस्तों अस्पताल होते हैं वो तीन प्रकार होते हैं। एक होते हैं रीजनल Hospital. रीजनल क्या होते हैं? इंटरमीडिएट डिस्ट्रिक्ट Hospital और रूरल। देखिए समझिए, जो राज्य स्तर पे है उसे रीजनल Hospital कहते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया था आपको पीजीआई, ये सब आपके जो भारत सर, यूपी गवर्नमेंट के, चंडीगढ़ गवर्नमेंट के, पंजाब सॉरी, और इसी तरह से अलग अलग गवर्नमेंट के जो अस्पताल है जो राज्य स्तर पे उसको बोलते हैं रीजनल Hospital, जो जिले स्तर पे होते हैं उसको इंटरमीडिएट या डिस्ट्रिक्ट Hospital, और जो गांव एरिया में होते हैं उसको रूरल, जिसमें सीएससी और पीएससी आते हैं। तो अब रीजनल Hospital में क्या होता है, ज़्यादा हाईली स्पेशलाइज्ड सर्विस होते हैं, लार्ज एरिया होता है Hospital से, इसमें एग्जाम्पल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और Hospital है। इंटरमीडिएट में क्या होता है, यहाँ पे मेजर हेल्थ केयर फैसिलिटी होती है, और रूरल में बताया कि बीस से सौ बेड का अस्पताल होते हैं सीएससी और पीएससी में, जो आपके गाँव और तहसील में होते हैं, ये जरूरी लिखिएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे Organization of Hospital, यानी दोस्तों किसी भी अस्पताल के अंदर जो पूरा का पूरा सिस्टम है, जहाँ पे कितने लोग काम करते हैं, वहाँ पे मालिक कौन है, नौकर कौन है, कौन किसके अंडर में काम करता है, उस बेसिस पे पूरे Organization के बेसिस की बात की जाएगी, जिसे हम लोग बोलते हैं Organization of Hospital. देखिए तो इसके पूरे के पूरे सिस्टम को अगर आपको समझाना हो तो आप इस तरह समझ सकते हैं दोस्तों कि सबसे पहले बोर्ड होता है, बोर्ड ऑफ ट्रस्टी, मतलब जो उस पूरे संस्था के मालिक है। अब वो चाहे सरकार हो या प्राइवेट हो, प्राइवेट में भी जो बड़े अस्पताल है उसमें बहुत से ट्रस्टी होते हैं, कोई एक मालिक नहीं होता, बहुत सारे लोग होते हैं, उसे बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज बोलते हैं। फिर उसके नीचे आते हैं एडमिनिस्ट्रेशन, जो उसका पूरा कर्ता धर्ता होता है, जो उसका पूरा हिसाब किताब रखता है।
अब एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर चार बॉडी आती है। एक होती है इंफॉर्मेशन सर्विस जो पूरे अस्पताल की सूचना पद्धति को संभालती है। दूसरा थेरेपेटिक सर्विस जो इलाज करने या और उसके उसकी इलाज करने या इलाज करने में हेल्प करती है। फिर आती है डायग्नोस्टिक सर्विस जो जांच करती है बीमारियों की, तीसरा डिपार्टमेंट है। और चौथा डिपार्टमेंट होता है सपोर्ट सर्विस जो बाकी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हेल्थ सपोर्ट करते हैं, उसे सपोर्ट सर्विस। अब देखिए, बस आपको ये चार्ट जब भी आपसे एग्जाम में पूछा Organization लेवल, आप ये चार्ट बना दीजिए, ये चार्ट ही सफिशियंट है, इतना ही चार्ट बना के आप एक्सप्लेन कर देंगे, आपको फुल नंबर मिलेंगे। तो देखिए, अब इन्फॉर्मेशन सर्विस में जैसे कि एडमिशन, भाई पेशेंट आता है, आप कहीं काउंटर एडमिशन करते हैं, वो भी इन्फॉर्मेशन में आता है। बिलिंग एंड कलेक्शन, जहाँ पे आपका बिल बनता है, जहाँ पे आप सैंपल जमा करते हैं, जमा करते हैं पैसा, ठीक है। हेल्थ एजुकेशन, जहाँ पे आपको एजुकेट करते हैं, गाइडेंस देते हैं, जब पोस्टर बैनर्स लगे होते हैं। मेडिकल रिकॉर्ड जहाँ पे रखा जाता है सभी पेशेंट का हिस्ट्री रखा जाता है। इंफॉर्मेशन सिस्टम जहाँ पे सॉफ्टवेयर कंप्यूटर्स लगे होते हैं। और ह्यूमन रिसोर्सेज एचआर जहाँ पे होते हैं जो रिक्रूटमेंट करता है, किसको रखना है, कितने नर्स जरूरत है, कितने डॉक्टर को रखना है, किसकी सैलरी कितनी देनी है, ये सारा इंफॉर्मेशन सर्विस में आता है। अब थेरेपेटिक सर्विस में ऐसे लोग जो इलाज में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे डॉक्टर और नर्स इलाज में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं, फार्मासिस्ट, पैरामेडिकल लैब वाले, ये सब इनडायरेक्टली। तो अब इसमें जैसे फिजिकल थेरेपी है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी है, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजी है, रिस्पिरेटरी थेरेपी है, मेडिकल साइकोलॉजी है, सोशल सर्विस है, फार्मेसी है, डाइटरी है, स्पोर्ट मेडिसिन, नर्सिंग, ये सारे के सारे किसमें आते हैं आपके थेरेपेटिक सर्विस में। अब आता है डायग्नोस्टिक में, जो जांच करते हैं, जैसे इसमें लैबोरेटरी है, इमेजिंग है, आपका है ना ये एमआरआई है, सिटी स्कैन, ये सब करने वाले जो कार्डियोलॉजी, न्यूरोलॉजी, इमर्जिंग मेडिसिन, ये सब डायग्नोस्टिक में आते हैं। और इन सबको संभालने के लिए, इन सबको हेल्प करने के लिए जो होता है सपोर्ट, जैसे उसमें क्या है आपके हाउस कीपिंग है, लॉन्ड्री है और एम्बुलेंस सर्विस है, ठीक है, ये सब जो अस्पताल में हेल्प करते हैं। सेंट्रल सप्लाई है, बायोमेडिकल टेक्नोलॉजी है, हाउस कीपिंग है, मेंटेनेंस है, ट्रांसपोर्टेशन है, ये सब सारे के सारे दोस्तों क्या है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ऑफ Hospital में है। तो अब इसमें कुछ चीज़ों को हम जान लेते हैं, इस एग्जाम में आपसे पूछेगा तो शॉर्ट में पूछेगा what is the out patient department. अब इसको आपको समझाना है तो Organization के अंदर ही आता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। देखिए दोस्तों क्या होता है, किसी भी बड़े अस्पताल में जब आप जाते हैं तो मरीज दो प्रकार से होते हैं, एक आउट पेशेंट ओपीडी, एक आईपीडी। कभी-कभी क्या होता है कि जो कोई मरीज सीरियस होता है वो जाता है अस्पताल में भर्ती हो जाता है और उसका दवा सुई, डॉक्टर का आना जाना देखना सब अंदर ही होता रहता है, इसे कहते हैं इन पेशेंट डिपार्टमेंट। और कभी-कभी आपको छोटी-मोटी दिक्कत है, आप अस्पताल में गए, वहाँ किसी डॉक्टर को दिखाया, अपनी फीस दिया, उसने आपको मेडिसिन दिया, आपको पर्चा लिखा, आप लिखे और चले आए अपने घर, यानी वहाँ पे एडमिट नहीं हुए। This is called OPD out patient department. ठीक है, अब आप उसको लिखाएंगे, कैसे डिफाइन करेंगे? The out patient department is a organization part of the hospital where patient, uh, patient is not admitted. Basically they goes into the hospital and after the consulting with the doctors they comes, takes medicine and comes out, comes back into home. ये OPD है, ठीक है, इसका डेफिनेशन लिख लिया। अब इसमें क्या होता है, क्या काम होता है इसमें, कौन कौन से, what is the function of, uh, OPD, the function of OPD is consultation with doctor, doctor से कंसल्ट करना, अंडरगो इन्वेस्टिगेशन, अपनी जांच कराना, माइनर प्रोसीजर्स जो छोटे मोटे काम होते हैं, जांच कराना, रिपोर्ट लेना, ब्लड देना, वो सारा प्रोसीजर होता है। हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करना, आपको एडुकेट एजुकेट करेंगे डॉक्टर्स क्या खाना है क्या नहीं खाना है। रिसीव स्पेशलिटी सर्विस और रिहेबिलेशन सर्विस, ये सब होता है। अब इसके अंदर मेडिकल, सर्जिकल, ओबी, गायनी अलग अलग डिपार्टमेंट आते हैं, आप इसको देख सकते हैं ओपीडी में कौन कौन से डिपार्टमेंट होते हैं। अब इसी तरह से इमरजेंसी, देखिए दोस्तों अस्पताल में ओपीडी आईपीडी के अलावा एक इमरजेंसी होता है। मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो गया, किसी को चक्कर आ रहा है, किसी को हार्ट अटैक आ रहा है, अचानक से वो बहुत सीरियस कंडीशन में है, तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट जो है वो अस्पताल के सबसे पहले इमरजेंसी में आता है, क्योंकि वहाँ पर तुरंत इलाज होता है। वहाँ डॉक्टर आपको, वहाँ पे डॉक्टर हमेशा एक नर्स, एक फार्मासिस्ट और अदर सपोर्टिंग स्टाफ हमेशा अवेलेबल रहते हैं। वो इसे बोलते हैं इमरजेंसी या कैजुअल्टी डिपार्टमेंट। ये किसी भी अस्पताल के सबसे बाहरी भाग में होता है, जहाँ सबसे आसानी से पेशेंट पहुँच सके। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, victim of accidents, patient with cardiac arrest और पेशेंट विद ब्रीदिंग डिफिकल्टी, ऐसे पेशेंट जो है वो डायरेक्ट कहाँ पे आते हैं, इमरजेंसी में। ठीक है, ये हम, ये एरिया हमेशा कहाँ होता है, ये आइसोलेट होता है, अस्पताल, मेन अस्पताल से अलग होता है और जहाँ पे सबसे पहले आप पहुँच सके, ईजिली अवेलेबल होता है। ठीक है, यहाँ पे सफिशिएंट मेडिकल और नर्सिंग पर्सनल होते हैं और इक्विपमेंट, मशीन, सारे कुछ यहाँ फैसिलिटी अवेलेबल होती है। इसी तरह से मैंने बताया कि इन पेशेंट डिपार्टमेंट, ऐसे मरीज जो भर्ती होते हैं अस्पताल में, उनको जो सप्लाई होती है, जो मेडिसिन होता है, उनको डॉक्टर उनके बेड पे देखने जाता है। वो डॉक्टर पास नहीं आते कि सर हमको देख लीजिए, डॉक्टर उनके बेड पे देखने आएगा, नर्स उनके बेड पे आएगी, उनको दवाई उनके बेड पे आएगी, तो सब कुछ इसे बोलते हैं I P D, in patient department. ठीक है, तो patient who receives continuous medical care and attention, उन्हें बोलते हैं in patient service. Stay overnight for several days, ये कई रात, कई लगातार कई दिनों तक रात भर रुकते हैं for diagnostic treatment facility. Patients are given the facility for loading medical and nursing care. ठीक है, उसमें सर्विस क्या क्या है, डाइटरी डिपार्टमेंट है, फार्मेसी है, अदर फार्मास्यूटिकल सर्विसेज है, पैरामेडिकल सर्विसेज है। ठीक है, अगला है नर्सिंग डिपार्टमेंट। तो दोस्तों दोस्तों जैसे डॉक्टर्स होते हैं, फार्मासिस्ट होते हैं, वैसे नर्सेज होते हैं। नर्सेज का भी बहुत बड़ा रोल है, डॉक्टर्स के बाद उनका ही रोल सबसे बड़ा रोल होता है। तो उसमें क्या होता है, इसमें कौन कौन से होते हैं, वहाँ सबसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट होता है। वहाँ पे जो हेड ऑफ नर्सिंग होते हैं उनको ए नर्सिंग ऑफिसर या नर्सिंग सुपरिटेंडेंट कहते हैं। उसके बाद उसमें ए एन ओ आती हैं, असिस्टेंट नर्सिंग ऑफिसर या असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, फिर नर्सिंग आती है, फिर उसके नीचे हेड नर्सिंग और उसके अंदर स्टाफ नर्स आती हैं। ठीक है, बाकी पैरामेडिकल डिपार्टमेंट में लेबोरेटरी है, जहाँ पे लैब की जांच होती है, डिफरेंट सेक्शन है जैसे कि हेमेटोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बैक्टीरियोलॉजी। ठीक है, और इसी तरह से जहाँ पे सीटी स्कैन, एमआरआई वगैरह अलग जांच होता है उसको रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट कहते हैं। एक ये भी डिपार्टमेंट है पैरामेडिकल में, रेडियोलॉजी। और फार्मेसी तो भी बहुत ही, ये फार्मेसी हमेशा पैरामेडिकल में आता है, जो कि डायरेक्ट मेडिसिन ट्रीटमेंट नहीं करता, लेकिन ट्रीटमेंट में हेल्प करता है पैरामेडिकल। और इसके बारे में तो पूरा का पूरा सब्जेक्ट पढ़ना है हमको। तो ये स्टार्टिंग में फार्मेसी की डेफिनेशन आपको सबको पता ही है, ये क्या है आप इसको जानते ही हैं। कुछ और डिपार्टमेंट है जैसे कि administration, account, housekeeping, maintenance, C S S D, centralise ठीक है, स्टेराइल सेक्शन डिपार्टमेंट, जहाँ पे स्टेराइल मतलब जो कि स्टेराइल एरिया है, इस कपड़े हैं, किट हैं, ये सब सप्लाई होता है, वो लॉन्ड्री है, ये सब भी डिपार्टमेंट अलग अलग होते हैं। तो दोस्तों ये हम लोगों ने चैप्टर नंबर वन ख़त्म कर लिया, Hospital एंड इट्स Organization. ठीक है, अब हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे Pharmacy Practice में, Hospital Pharmacy के बारे में। यूनिट नंबर वन में दो तीन चैप्टर है जिसको बारी बारी से खत्म करेंगे। आज से शुरू किया है, कोशिश करेंगे बहुत जल्दी खत्म करें। तो क्योंकि दोस्तों इसको बोर्ड में पढ़ाने का मतलब है कि बहुत टाइम टेकिंग होगा और मेरे ख्याल से आपको स्लाइड से समझ में आ रहा है। आप अपना ओपिनियन जरूर दीजिए कमेंट सेक्शन में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.